तीसरा नेत्र केवल भगवान में ही समाहित है या फिर तीसरा नेत्र मनुष्य में भी समाहित है? क्या हम तीसरा नेत्र खोल सकते हैं? यदि हाँ तो कैसे? तीसरे नेत्र के रहस्यों के बारे में आपको बताने के लिए हमारे साथ हैं लाइफ कोच सौरभ मिश्रा जी। आइए जानते हैं इनसे तीसरे नेत्र के रहस्य के बारे में। दोस्तों नमस्कार। कहते हैं ना कि प्रकृति का रहस्य जितना ज्यादा हम उसके अंदर जाने की कोशिश करते हैं वो उतना ही गहराता चला जाता है। प्रकृति का रहस्य हम लगातार बात कर रहे हैं उन रहस्यों के बारे में, और आज प्रकृति के रहस्य पांच में हम बात करेंगे नेत्रों की। हम सीधे बात करते हैं सौरभ मिश्रा जी से। स्वागत है प्रकृति के रहस्य पांच में, और आज हम नेत्र की बात करेंगे।
नमस्कार। नेत्र की जब बात आएगी तो सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि नेत्र हैं कितने।
है कितने?
ईश्वर ने मनुष्य को, पुरुष या स्त्री दोनों को तीन नेत्र दिए हैं।
हम्म हम्म हम्म
दो स्थूल नेत्र हैं जो सामने दिखते हैं और एक ऐसा नेत्र है जो शरीर के अंदर होता है।
हम्म हम्म
भारतीय दर्शन में तीसरे नेत्र का हरदम जिक्र हुआ।
जी।
भगवान शिव के मस्तक पे एक तीसरा नेत्र दिखाया गया।
हम्म जी।
लोगों ने ऐसा मान लिया कि जिसके तीसरा नेत्र होगा वो ईश्वर होगा।
हम्म
वास्तव में ये गलतफहमी कब और कैसे आई ये तो पता नहीं, लेकिन वास्तविकता ये है कि वो तीसरा नेत्र हर मनुष्य के अंदर होता है, हर पुरुष हर स्त्री के अंदर।
हम्म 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 जी। हर एक के अंदर होता है।
नेत्र करते क्या है, इस पृथ्वी में क्या क्या है, कितना सौंदर्य है, क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या बुराइयाँ हैं, क्या चीज़ अनुकूल है, क्या प्रतिकूल है, इसको सबसे पहले और सबसे ज़्यादा स्पष्ट रूप से देखने का काम नेत्र करते हैं।
हम्म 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 नेत्र करते हैं।
नेत्रों को तुरंत ये पता लग जाता है कि सामने क्या है।
जी।
बाकी हमारी जितनी इंद्रियां हैं उनको उसके बाद की अवस्था दिखती है।
हम्म जी।
जैसे विज्ञान ने भी कहा कि जब बादल गरजते हैं और बिजली कड़कती है तो बिजली का कड़कना और बादलों की आवाज़ का आना, उसमें पहला काम बिजली का होता है।
हम्म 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 बिजली का है वो त्वरित।
पहले बिजली दिखाई पड़ती है, फिर उसकी गड़गड़ाहट कानों में आती है।
जी। उसकी आवाज बाद में कानों में आती है। जी।
क्यों? क्योंकि कान भी हमारी एक इंद्रिय है जिसका काम सुनने का है, लेकिन प्रथम काम नेत्र का है।
जी। हम्म हम्म हम्म
तो नेत्र ने देख लिया।
अपने सामान्य जीवन में हम जो पहली रिकॉग्निशन करते हैं वो आँखों से करते हैं।
हम्म।
कोई आ रहा है तो उसको देख के हम रिकॉग्नाइज करते हैं कौन आ रहा है।
जी। हम्म।
उसके बाद वो बोलेगा कुछ, वो नाम पुकारेगा तो हम कहेंगे हाँ हाँ भाई हम पहचान रहे हैं, आ जाओ।
जी। जी।
ये तो केवल एक टेलीफोन है जिसने पहले आवाज़ को पहुंचा दिया लोगों तक और बाद में आदमी पहचानता है कि हाँ कौन बोल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद फिर उसका चित्र आंखों के आगे घूमने लगता है।
जी।
जब भी हम बात भी करते हैं तो आंख के आगे उस व्यक्ति का चेहरा, मोहरा, उसकी सब चीज़ें, वो जो प्रश्न पूछ रहा है सब दिखाई पड़ने लगता है।
हाँ, वो जी, जी, जी। उसकी एक छवि जो है वो, हाँ। जी, जी।
हम लोग ऐसा आ, कहते नहीं हैं लेकिन महसूस करते रहते हैं और स्पष्ट रूप से उसकी सब चीज़ें जो हमें दिखाई पड़ने लगती हैं उसी पे हमारा संवाद टेलीफोन का आगे बढ़ता रहे, उसी पे आश्रित होता है।
हम्म। हाँ, वो पूरा आधारित उसी पे होता है। जी, जी।
तो इसका मतलब नेत्र ईश्वर ने दिए सबसे पहले किसी भी चीज़ को रिकॉग्नाइज करने के लिए।
जी।
स्थूल नेत्रों की खूबी यह है कि वो हर वो स्थूल चीज़ देख सकते हैं जो उसकी सीमा के अंतर्गत है।
हम्म। जी।
जैसे सामान्यतः हम लोग कहते हैं कि नेत्रों के माध्यम से हम स्पष्ट रूप से 200 से 300 मीटर देख सकते हैं।
जी।
बहुत ही दूर पे भी जो चीज़ें होंगी उनको भी हम देख सकते हैं, लेकिन उनका बड़ा सूक्ष्म चित्र होता है जिसको हम देख पाते हैं।
हम्म।
जैसे आसमान में तारे देख सकते हैं, हवाई जहाज़ उड़ रहा है वो देख सकते हैं, लेकिन स्पष्ट रूप से नहीं देख सकते क्योंकि उसका सूक्ष्म रूप दिख रहा है।
जी। जी। जी, जी।
दूरी बढ़ने के साथ उसके साइज को मिनिएचर के तरह से घटा दिया जाता है।
हम्म। हम्म। और वही जब आस, आ, करीब आ जाती है, पास आ जाती है तो आराम से देख सकते हैं।
जब नज़दीक आता है तो बहुत बड़ा होता है, बहुत बड़ा होता है।
बिल्कुल। जी।
तो नेत्रों को स्थूल रूप से देखने की जो क्षमता दी गई उसी से जीवन चलता है और उसी से व्यक्ति व्यक्ति को पहचानता है, व्यक्ति प्रकृति को पहचानता है, व्यक्ति अपने सारी गतिविधियां भी उसी के माध्यम से करता है।
हम्म। जी। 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 बिल्कुल।
आज अगर नेत्र ना हो तो सारा जो गति है, आ, सारी गतिमानता है, सब रुक जाएगी।
हम्म। हम्म। यानी उस मनुष्य से पूछा जाए जो नेत्रहीन है, वो इस धरती के सौंदर्य को किस प्रकार से देख सकता है?
हाँ।
वो सिर्फ मन की आंखों से सिर्फ उनका एक वो कर सकता है कि हाँ भाई, क्या कहते हैं, अनुमान लगा सकता है कि ऐसा होगा या वैसा होगा।
जी जी जी।
हम्म।
और वो भी सुने के आधार पे करता है या स्पर्श किया चीज़ को तो उसको अनुभव किया जो, लेकिन स्पष्ट रूप से वो क्योंकि देख नहीं पा रहा है इसलिए उसे उसकी सच्चाई के साथ में नहीं महसूस कर पाता है।
जी, जी। हम्म। हम्म। देख नहीं पा रहा। जी।
अब हम बात करें कि मनुष्य के शरीर में तीसरा नेत्र,
जी।
मनुष्य के शरीर में भ्रू मध्य में दोनों भौहों के बीच में एक तीसरे नेत्र को स्थान दिया गया और ये वो नेत्र होता है जो सूक्ष्म का अनुभव करता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोगों ने उसको अलग अलग नाम दिए, किसी ने आज्ञा चक्र कहा, किसी ने तीसरा नेत्र कहा, किसी ने कुछ अन्य नाम दिए, और वो हर एक मनुष्य के पास होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे शरीर के विभिन्न अंगों को हम शरीर के अंदर के अंगों को विज्ञान के माध्यम से जानते हैं, हृदय कैसा है, लीवर कैसा है, किडनी कैसी है, लेकिन विज्ञान ने अपने को तीसरे नेत्र पे या आत्म तत्व पे फोकस नहीं किया।
जी। हम्म। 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 जी।
ये दो एकदम ऐसी चीज़ें हैं कि जिनके बगैर शरीर नहीं है।
जी।
जब शरीर से आत्म तत्व चला जाता है तो शरीर निर्जीव हो गया और उसको कह देते हैं कि ये मर गया, मृत्यु हो गई इसकी।
बिल्कुल। मर गया। हम्म।
उसी तरह से जो तीसरा नेत्र है ये भी उसी रूप में है जिसकी स्थूल संरचना नहीं है कोई, लेकिन ये बहुत सारी तरंगों को जोड़ के एकदम से बनने वाला नेत्र है।
हम्म। हम्म। जी।
जैसे संगीत का यंत्र होता है, संगीत के यंत्र को आप एक निश्चित विधा से, कोई भी यंत्र हो, बांसुरी हो, सितार हो, गिटार हो, हारमोनियम हो, तबला हो, एक निश्चित तरीके से जब आप उसको बजाते हैं तो एक संगीत निकलता है।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
लोग कहते हैं कि एक ही गाना है, उस गाने को जिसने भी गाया उसी गाने को हारमोनियम से भी वो निकाल देंगे, उसमें कोई बोल नहीं रहा, हारमोनियम की तरंगों से निकल रहा।
हम्म। हम्म। जी। जी।
उसी गाने को आप बांसुरी से भी बजा देंगे, उसी गाने को सितार से भी बजा देंगे।
वो वो एक विधा है जैसे वो हाँ एक निश्चित तौर पर उसमें जो हाथ चलेंगे या बांसुरी में होठ से फूकेगा उसको तो वैसे ही निकलेगा।
वो विधा है करने से जी जिसका अभ्यास होता है वो उसे कर लेता है।
जी। जी।
उसी तरह हमारा सूक्ष्म नेत्र है, इसका धीरे धीरे अभ्यास करने पे हम इस नेत्र के माध्यम से अनंत दूरी तक देख सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे स्थूल नेत्र की सीमा है 200 से 300 मीटर तक स्पष्ट देखने की, या छोटे अक्षर हैं तो एक निश्चित दूरी तक उसे पढ़ लेने की, लेकिन उससे आगे नहीं,
जी। हम्म पढ़ लेने की। हाँ, वो अत्यधिक हो जाएगी तो धुंधला हो जाएगा, धूमिल हो जाएगा।
धुंधला हो जाएगा, दिखेगा नहीं।
जी।
सूक्ष्म नेत्र जो होता है, जिसे तृतीय नेत्र बोले, उसकी सीमा अनंत है,
हम्म। हम्म।
उसकी गति की सीमा भी अनंत है, और वो किसी भी दूरी तक कैसे भी हम देख सकते हैं।
अनंत है। हम्म।
अब सूक्ष्म नेत्र का अनुभव कैसे किया जाए या तृतीय नेत्र को समझा कैसे जाए, इसके लिए हमें मस्तिष्क और अपनी इंद्रियों में संतुलन बनाना होता है।
समझा कैसे जाए? हम्म।
इंद्रियों में संतुलन का मतलब है हमने नेत्र बंद किए, हमने किसी भी तरह की आवाज़ बंद कर दी, मतलब बोलना बंद कर दिया, हमने कानों को एकदम स्वतंत्र छोड़ दिया, उन्हें बंद भी नहीं किया, स्वतंत्र छोड़ दिया और उसके बाद बैठ गए।
हम्म। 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 हम्म।
बैठी हुई अवस्था में जब हमारे नेत्र बंद होंगे तो हम भ्रू मध्य में दोनों नेत्रों के माध्यम से देखने की कोशिश करेंगे।
हम्म।
ध्यान साधना में इसका बहुत प्रयोग होता है। तो दोनों नेत्रों को हम एक तरफ़ लाते हुए, अपने भौहों के मध्य में लाते हुए और थोड़ा ऊपर उठा के उस भ्रू मध्य से हमने देखने की कोशिश प्रारंभ की।
हम्म। हम्म।
इसका अभ्यास करने के लिए सबसे पहले हमें अपने कमरे को पूरा देखना होता है।
हम्म।
एक एक चीज़ हम देखते हैं, फिर किसी एक चीज़ पे ध्यान केंद्रित करते हैं और फिर आँखें बंद करके अपने तृतीय नेत्र से उसी चीज़ को देखने की कोशिश करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
प्रारंभिक सफलता के लिए लोग मोमबत्ती की लौ का प्रयोग करते हैं।
हाँ जी।
मोमबत्ती की लौ आपने देखी, कमरा एकदम शांत है, कोई हवा नहीं है उसमें, तो लौ एकदम सीधी चलेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस सीधी लौ को एक निश्चित दूरी पे रख दिया, उसे हम लोग कहते हैं डेढ़ हाथ दूरी पे रख दिया।
ठीक है।
आदमी का हाथ इतना बड़ा हुआ, एक हाथ और आधा हाथ और डेढ़ हाथ दूरी पे लगभग उस ऊंचाई पे रख दिया जहाँ पे हम उसे आराम से देख सकें।
हम्म। हाँ, डेढ़ आता जी। जी।
उसके बाद नेत्र बंद करके भ्रू मध्य से उसको रोशनी को देखने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
प्रकाश आँख बंद करने के बाद भी शरीर के अंदर आता है।
बिल्कुल।
तो आप जब आँख बंद करके देखेंगे तो आपको प्रकाश की अनुभूति होगी, लेकिन लौ स्पष्ट नहीं दिखेगी।
जी। स्पष्ट नहीं हो गए।
ये लगेगा कि हाँ कुछ प्रकाश है बाहर।
हम्म।
फिर उस पर ध्यान केंद्रित करते हुए कोशिश करते हैं धीरे धीरे लौ को देखने की।
हम्म।
जैसे जैसे हम प्रयास करेंगे तो कुछ सेकंड के लिए, सेकंड के सौवें हिस्से में ही एकदम से आपको लगेगा कोई प्रकाश दिखा, लेकिन वो वो रंग नहीं होगा जो बाहर आपने देखा, वो रंग अलग है।
हम्म। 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 हम्म।
तृतीय नेत्र जो रंग दिखाता है वो नीला रंग ही होगा, लेकिन वो नीला एक अलग रंग होता है जो इस धरती पे नहीं दिखता, वो एक अलग रंग होता है।
हम्म।
धीरे धीरे अभ्यास करने पे फिर भ्रू मध्य में जो नेत्र है हमारा, उसमें अलग अलग तरह के रंग दिखने लगते हैं।
जी।
किसी को नीला रंग दिखेगा, किसी को लाल दिखेगा, किसी को सफ़ेद दिखेगा।
हम्म।
लेकिन जब वो उन रंगों को इस धरती पे उपलब्ध रंगों के साथ जोड़ने की कोशिश करेगा तो वो उससे कुछ अलग होते हैं।
हम्म। जी।
कहने को वो भी सफ़ेद हैं, लेकिन हो सकता है उसमें सुनहरापन हो अलग तरीके का।
हम्म। हम्म। हम्म।
नीला होगा, लेकिन हो सकता है उस नीले में अजीब एक फ्लोरेसेंट टाइप का कलर होगा जो आपको इस धरती में किसी चीज़ में नहीं दिखेगा।
हम्म। जी।
इनको हम बोलते हैं इस प्रकृति के सूक्ष्म रंग हैं।
जी।
जितने रंग स्थूल में आप देखते हैं प्रकृति में, उससे कई गुना ज़्यादा रंग सूक्ष्म में है।
हम्म। जी। सूक्ष्म रंग होंगे।
हम कहते हैं कि एक समानांतर दुनिया चलती रहती है।
हम्म।
जब तक तरंगों की बातें नहीं हुई थी, जब तक मोबाइल फ़ोन नहीं आए थे, तो लोगों को इस पे विश्वास नहीं होता था कि वातावरण जिसको हम ईथर बोलते हैं, इस माध्यम में भी कुछ हो सकता है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
लेकिन अब आज लोगों का अभ्यास हो गया। अब लोग इस पर भरोसा करने लगे हैं कि मोबाइल एक मशीन है, उस मशीन को आप कान पे लगा रहे हैं तो किसी की आवाज़ आ रही है, ना कोई तार है पूरी तरह से आ रही, ना कोई तार लगा है, ना किसी तरह के रेडिएटर्स लगे हैं, कुछ भी नहीं है, आवाज़ आ रही है और आप जो बोल रहे हैं वो उस इंस्ट्रूमेंट के अंदर जाके और उसी व्यक्ति तक पहुंच रही है।
उसकी तरंगें प्रवाहित हैं पूरी तरह से। हम्म।
तो ये जो माध्यम है, जिस माध्यम पे ये सारी तरंगें चलती हैं, इथीरियल मीडियम इसे बोलते हैं हम, इसी मीडियम में वो सारे रंग हैं, वो सारी आवाज़ें हैं, वो सारे प्रकाश हैं जो निरंतर बने रहते हैं। ये ऊर्जा का एक माध्यम है, एक अलग ऊर्जा है जो इस पूरे वातावरण में तैरती रहती है। विज्ञान ने इसका बहुत छोटा सा एक हिस्सा अनुसंधान के माध्यम से पा लिया और उसके लिए डिवाइसेज बना दी, लेकिन ह्यूमन बॉडी में वो डिवाइसेज ऑलरेडी एम्बेडेड हैं और मनुष्य शरीर में हर वो यंत्र लगा हुआ है जो इस माध्यम को एक्सप्लोर कर सकता है या इस माध्यम को देख सकता है।
जी। देख सकता है।
तो अब होता क्या है, अभ्यास करने के क्रम में हम कैसे भी बैठ सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम ज़मीन पे पालथी मार के बैठें, हम आराम से कुर्सी में बैठे हुए हैं, हमने अपने शरीर को एकदम हल्का छोड़ दिया, कोई तनाव नहीं, किसी तरह का कोई दबाव नहीं, आंखों को बंद किया, सारी तरह की आवाज़ें बंद करी, जितनी भी बाह्य आवाज़ें हैं वो सब बंद कर दी, सारी तरह की बाह्य हवा भी बंद कर दी और उसके बाद आराम से बैठ गए।
हम्म। जी। हम्म।
धीरे धीरे मस्तिष्क को खाली करने लगते हैं। मस्तिष्क खाली करना एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है क्योंकि मस्तिष्क भागता रहता है, मन के अनुरूप मस्तिष्क भागता रहेगा।
जी। हम्म।
आपको धीरे धीरे उसको खाली करते जाना है। उसी खाली करने की प्रक्रिया में आपको कुछ अलग दिखने लगेगा।
हम्म।
जैसे ही वो दिखना शुरू हुआ फिर आप उसमें और ज़्यादा और ज़्यादा गहरे उतर जाइए और देखिए उसे।
जी। जी।
आपको ये मालूम है, आपका स्थूल शरीर इस चीज़ का एहसास कर रहा है कि कुछ नया दिख रहा है, क्या है इसमें दिमाग नहीं लगाना, वो कुछ भी है।
जी। हम्म।
और आप उसमें गहरे उतरते जाइए, उतरते उतरते आपको शांति की अनुभूति होगी, शरीर एकदम हल्का रहेगा और वो तीसरा नेत्र आपका देखने का भी काम करने लगेगा।
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे उसकी दूरी बढ़ानी पड़ती है। जैसे हम शारीरिक रूप से कहते हैं कि पहले दिन हम 100 मीटर दौड़ लगा लेते हैं, अगले दिन 10 मीटर और बढ़ा दें, 10 मीटर और बढ़ा दें, उसके बाद बढ़ते बढ़ते हम 100 किलोमीटर की दौड़ में भी कंटिन्यूअस भागते रह सकते हैं।
हम्म। जी।
तो वैसे ही ये तृतीय नेत्र की साधना है। इस तीसरे नेत्र में निरंतर आपको बढ़ते चले जाना है और कभी भी आपको आंख बंद करना है, सीधे आपका मस्तिष्क वहीं पे पहुंचेगा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उसमें अभ्यास करते रहना।
हम्म।
अलग अलग तरह की जो चीज़ें आपको वहाँ पे दिखना शुरू होती हैं उसको जब आप देखेंगे तो प्रकृति में वो मिलेंगी, कहीं ना कहीं मिलेंगी।
हम्म। हम्म।
कई बार हम लोग ऐसी जगहों पे जाते हैं जिनको देख के लगता है अरे ये तो देखी हुई है, जबकि वहाँ पहली बार गए।
हम्म। हम्म। पहली बार गए होते हैं।
क्यों देखी हुई है?
हम्म।
क्योंकि सूक्ष्म सृष्टि कभी-कभी लिंक करती रहती है सब चीज़ों को सब जगह से, और वो जो लिंक होता है कुछ सेकंड का, वो दिमाग में कहीं एक जगह स्थापित हो जाता है।
हम्म।
फिर जब वो सामने आती है तो ऐसा महसूस होता है कि ये देखा हुआ, देख चुके।
हम्म। इससे पहले भी हम देख चुके हैं या आ चुके हैं। ये तो हुई सौरभ जी तीसरे नेत्र की बात। ये थे हमारे साथ सौरभ मिश्रा जी। तीसरा नेत्र क्या है और ये कहाँ विद्यमान है, आगामी कड़ी में तीसरे नेत्र के रहस्य के बारे में और आगे बात करेंगे। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए 2SM studio के साथ। आपको हमारे ये वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जी हां, बेल आइकन जरूर दबाएं।